हलो दोस्तों स्वागत है आपका इंगेन कुईजीन विद पिंकी केश में आज हम बनाने वाले हैं यह सत्तू के लड़ू इन्हें बनाने में महनत बिलकुल भी नहीं लगने वाली क्योंकि बिना गैस जलाए मिंटों में हम घर के रखे कुछी सामानों से इन्हें बना कर तया यह मैंने 1 4th cup घी लिया है घी को मैंने कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दिया था तो यह सत्रा का हलका सा जम गया है हमें इसी पॉम में चाहिए एकदम मैकेट भी नहीं और एकदम हाट जमाँ वा भी नहीं तो इसे यहमें निकाल लेती हूं एक बोल में और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप इसी हुई चीनी अगर आप इसकी जगा कोई अच्छा सब्स्टिट्यूट या हैल्दी सब्स्टिट्यूट चाते हैं तो आप इसकी जगा देसी खान या फिर मिश्री का पाउडर भी यूज कर सकते हैं अब हम इन घी और चीनी के पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो जैसे यसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे ये एकदम क्रीमी फॉर्म में आता जाएगा ये दिखिए मैंने इसे पाच मिनिट मिक्स किया तो एकदम क्रीमी सा फॉर्म इसका हो गया है अब हम इसमें यहां मैंने लिया है एक कप सत्तू, सत्तू आपको किसी भी ग्रोसरी स्ट्रोर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता है तो आप इसकी जगा जो बिना चिलके वाले चने मिलते हैं, उन्हें पीस कर भी सत्तू का पाउडर बना सकती है, फ्लेडमर के लिए य इन सबी चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स करके बांद लेते हैं इस तरह से, तो इसमें घी है, वो आस्ते आस्ते सत्तू को एकदम अच्छी तरह से बांदने लगेगा, यह देखिए, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि इसमें घी थोड़ा सा कम है, क्योंकि यह बंध तो इसमें मैं एक टी स्पून के करीब और घी डाल देती हूं, आपको शायद ना भी लगे, तो इसे अभी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, और यहां मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं, कि यह अब एकदम अच्छी तरह से बंद रहा है, यानि लड़ू का फॉ लेते हैं इसमें से, और हातों में अच्छी तरह से पहले हम दबा के इसे राउंड कर लेंगे इस तरह से, फिर हातोलिये को बीच में रख के हम इसे इस तरह से गोल लड़ू का शेप दे देते हैं, बहुत ही आसानी से देखिए, यह बन करके तयार हो गया, और बिना जंज का ड्राइफ रूट्स इसके उपर लगा सकते हैं, तो यह हमारा लड़ू बन करके तयार हो गया है, और बस इसी तरह से हम, बाखी लड़ू भी बना करके तयार कर लेते हैं, यह देखिए, जट पट से एक और बन गया, और दीखिए, कितने प्यारे लग रहे हैं यह, और इसी तरह से सारे लड्डू मेरे बन करके तयार हो गय है और यह सत्तू से बने हैं तो डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छी है तो जो नॉर्म ही खा पाते उनके लिए लड्डू बहुत ही ज्यादा अच्छी है और इने आप काफी दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं जरू ट्राइ करिएगा फिर मिलेंगे ऐसी ही रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर बावाई